आप सुन रहे हैं हिंदी साहित्त की सरुषेष्ट कहानियां। आए सुनते हैं मुशी प्रेम चंद्र के द्वारा लिख्यूई कहानी अपनी करणी। आह अभागा मैं मेरे कर्मों के फल ने आज यहा दिन दिखाए। कि अपमान भी मेरे उपर हसता है। और यहा सब मैंने अपने हाथों किया। शैतान के सिरिल जाम क्यों दूं। किस्मत को खरी कोटी क्यों सुनाओं। होनी को क्यों रों। जो कुछ किया मैंने जानते और बूशते हुए किया। अभी एक साल गुजरा जब मैं भाग्यशाली था। प्रतिष्ठित था और सम्रद्धी मेरी चेरी थी। दुनिया की नेमतें मेरे सामने हाथ बांधे खड़ी थी। लेकिन आज बदनामी और कंगाली और शर्मिन्दगी मेरी दूरदसा पर आसु बहाती है। मैं उचे खांदान का बहुत पड़ा लिखा आदमी था। फार्सी का मुला संसिकरत का पंडित अंग्रेजी का ग्रेजुएट। अपने मुह मिया मिठ्थू क्यों बनू लेकिन रूप भी मुझको मिला था। इतना कि दूसरे मुझसे इर्शा कर सकते थे। गरज एक इंसान को खुशी के साथ जिन्दिगी बसर करने के लिए जितनी अच्छी चीजों की जरूरत हो सकती है वह सब मुझे हासिल थी। सेहत का यह हाल है कि मुझे कभी सिर्दर्द की भी शिकायत नहीं हुई। फिटन की सेर, दरिया की दिल फरेविया, पहाड की सुन्दर द्रश्य, उन खुशियों का जिकर ही तकलीव दे हैं। क्या मजे की जिन्दिगी थी। आह यहां तक तो अपना दर्दे दिल सुना सकता हूं। लेकिन इसके आगे फिर होटों पर खामोशी की महर लगी हुई है। एक सती सादवी, प्रति प्राणा इस्त्री और दो गुलाब के फूल से बच्ची। इनसान के लिए जिन खुशियों, आरजूओं, होसलों और दिल फरेवियों का खजाना हो सकते हैं, वह सब मुझे प्राप्त थे। मैं इश्योग नहीं कि उस पतित इस्त्री का नाम जबान पर लाओं। मैं इश्योग नहीं कि अपने को उन लड़कों का बाप कह सकूँ, मगर नसीब का कुछ ऐसा खेल था कि मैंने उन बेहिस्ती नेमतों की कद्र ना की, जिस औरत ने मेरे हुक्म और अपनी इक्षा में कभी कोई भेद नहीं किया, जो मेरी सारी बुराईयों के बावजूद क कभी सिकायत का एक हर्प जबान पर नहीं लाई, जिसका गुस्सा कभी आँखों से आगे नहीं बढ़ने पाया, गुस्सा क्या था, कुआर की बर्खा थी, दो चार हलकी हलकी बुंदे पड़ी और फिर आसमा साफ हो गया, अपनी दीवानगी के नशे में मैंने उस देवी क कदर न की, मैंने उसे जलाया, रुलाया, तड़ पाया, मैंने उसके साथ दगा की, आह, जब मैं दो दो बजी रात को घर लोडता था, तो मुझे कैसे कैसे बहाने सूसते थे, नित नए हीले गरता था, शायद विद्यार्थी जीवन में जब बैंड के मजे से मदर से जाने ना देते थी, उस वक्त भी बुद्धी इतनी प्रकर ना थी, और क्या उस छमा की देवी को मेरी बातों पर यकीन आता था, वह भोली थी, मगर ऐसी नादान ना थी, मेरी खुमार भरी आखें और मेरे उथले भाव, और मेरे जूटे प्रेम प्रदर्शन का रह सिक्या उसस की रग-रग में शराफत भरी हुई थी, कोई कमीना खयाल उसकी जुबान पर नहीं आ सकता था, वह उन बातों का जिक्र करके या अपने संदेहों को खुले आम दिखला कर, हमारे पवित्र संबंध में खिचाव या बदमजगी पैदा करना बहुत अनुचित समझती थी, कि मेरा नशा खुद बखुद उतर जाएगा, कास इस सराफत के बदले उसके सभाव में कुछ ओच्छा फन और अनुदारता भी होती, कास वह अपने अधिकारों को अपने हाथ में रखना जानती, कास वह इतनी सीधी ना होती, कास वह अपने मन के भावों को छिपाने में इतनी कुशल ना होती, काश वह इतनी मकार ना होती, लेकिन मेरी मकारी और उसकी मकारी में कितना अंतर था, मेरी मकारी हरामकारी थी, उसकी मकारी आत्म बलिदानी, एक रोज में अपने काम से फुरसत पाकर, शाम के वक्त मनोरंजन के लिए आनंद वाटिगा में पहुचा और संगमर्मर के होज पर बैठ कर मचलियों का तमाशा देखने लगा एका एक निगा उपर उठी तो मैंने एक औरत को बेले की जाड़ियों में फूल चुनते देखा उसके कपड़े मेले थे और जवानी की ताज़गी और गर्व को छोड़कर उसके चेहरे में कोई ऐसी खास बात ना थी उसने मेरी तरफ आँखें उठाई और फिर फूल चुन्ने में लग गई गोया उसने कुछ देखा ही नहीं उसके इस अंदाज ने चाहे उसकी सरलता ही क्यों न रही हो मेरी वाशना को और भी उद्दिप्त कर दिये मेरे लिए यह एक नई बात थी कि कोई ओरत इस तरह देखे कि जैसे उसने नहीं देखा मैं उठा और धीरे धीरे कभी जमीन और कभी आस्मान की तरफ ताकते हुए बेले की जाडियों के पास जाकर खुद भी फूल चुनने लगा इस जिटाई का नतीजा यह हुआ कि वहां मालिन की लड़की वहां से तेजी के साथ बाग के दूसरे हिस्से में चली गए उस दिन से मालूम नहीं वह कौन सा आकरशन था जो मुझे रोज साम के वक्त आनंद वाटिका की तरफ खीच ले जाता उसे महबत हरगिस नहीं कह सकते अगर मुझे उस वक्त भगवान न करे उस लड़की के बारे में कोई शोक समाचार मिलता तो शायद मेरी आँखों से आंसु भी न निकले जोगिया धरन करने की तो चर्चा ही व्यर्थ है मैं रोज जाता और नए नए रूप धर कर जाता लेकिन जिस प्रकृती ने मुझे अच्छा रूप रंग दिया था उसी ने मुझे वाचालता से वंचित भी कर रखा था मैं रोज जाता और रोज लोड जाता प्रेम की मंजिल में एक कदम भी आगे न बढ़ पाता था हाँ इतना अलबत्ता हो गया कि उसे वहाँ पहली सी जिजक न गई आखिर इस सांति पूर्ण निती को सफल ना होते देख मैंने एक नई युक्ति सोची एक रोज में अपने साथ अपने शैतान बुल डॉग टॉमी को भी लेता गया जब शाम हो गई और वहाँ मेरे धहरी का नाश करने वाली फूलों से आचल भर कर अपने घर की ओर चली तो मैंने अपने बुल डॉग को धीरे से सारा कर दिया बुल डॉग उसकी तरफ बाच की तरह जपटा फूल मती ने एक चीक मारी दो चार कदम दोड़ी और जमीन पर गिर पड़ी आप मैं छड़ी हिलाता बुल डॉग की तरफ गुस्ते बरी आँखों से देखता और हाई हाई चिलाता हुआ दोड़ा और उसे जोर से दो-तिन डंडे लगाए फिर मैंने विखरे हुए फूलों को समेटा सहमी हुई औरत का हाथ पकड़ कर बिठा दिया और बहुत लजजित और दुखी भाव से बोला यहाँ कितना बड़ा बदमाश है अब इसे अपने साथ कभी नहीं लाऊंगा तुम्हें इसने काट तो नहीं लिया फूल मती ने चादर से सर को ढाकते हुए कहा तुम ना आ जाते तो भाव मुझे नौश डालता मेरे तु जैसे मन-मन भर में पैर हो गए थे मेरा कलेजा तो अभी तक धड़क रहा है यह तीर लक्ष पर बैठा खामोशी की महट तूट गई बातचीत का सिलसला कायम हुआ बान में एक दरार हो जाने की देर थी फिर तो मन की उमंगों ने खुद बखुद काम करना शुरू किया मैंने जैसे जैसे जाल फैलाए जैसे जैसे स्वांग रचे वह रंगीन तवियत के लोग खूप जानते हैं और यहां सब क्यों महबबत से नहीं सिर्फ जरा देर दिल को खुश करने के लिए सिर्फ उसके भरे पूरे शरीर और भोले पन पर रीच कर यो मैं बहुत नीज प्रक्रती का आदमी नहीं हूँ रूप रंग में फूल मती का इंदू से मुकाबला ना था वह सुन्दर्ता के साचे में धली हुई थी कभियों ने सोंदरी की जो कसोटियां बनाई है वह सब वहां दिखाई देती थी लेकिन पता नहीं क्यों मैंने फूल मती की धसी हुई आखों और फूले हुए गालों और मोटे मोटे होटों की तरब अपने दिल का ज़्यादा खिचाओ देखा आना जाना बढ़ा और महीना भर भीना गुजडने पाया कि मैं उसकी महबत के जाल में पूरी तरह फंस गया मुझे अब घर की सादा जिन्दिगी में कोई आनंद ना आता था लेकिन दिल जियों जियों घर से उचड़ता जाता था तियों तियों मैं पत्नी के प्रती प्रेम का प्रदर्शन और भी हथिक करता था मैं उसकी फर्माईशों का इंतिजार करता रहता और कभी उसका दिल दुखाने वाली कोई बात मेरी जबान पर ना आती शायद मैं अपनी आंतरिक उदा सींता को सिश्टा चार के परदे की पीछे छिपाना चाहता था धीरे धीरे दिल की या कैफियत भी बदल गई और बीवी की तरफ से उदा सींता दिखाई देने लगी घर में कपड़े नहीं है लेकिन मुझसे इतना ना होता कि पूँच लू सच यह है कि मुझे अब उसकी खातिरदारी करते हुए एक डर सा मालूम होता था अब मेरा दिल और जान और रुपिया पैसा सब फूल मती के लिए था मैं खुद कभी सुनार की दुकान पर न गया था लेकिन आज कल कोई मुझे राद गए एक मसूर सुनार के मकान पर बैठा हुआ देख सकता था बजाज के दुकान में भी मुझे रूची हो गई एक रोज शाम के वक्त रोज की तरह मैं आनंद वाटिका में सेर कर रहा था और फूल मती सोलो सिंगार की ये मेरी सुनहरी रुपहली भेंटों से लदी हुई एक रेशमी साड़ी पहने बाग की क्यारियों में फूल तोड रही थी बल्कि यों कहो कि अपनी चुटकियों में मेरे दिल को मसल रही थी उसकी छोटी छोटी आखी उस वक्त नसे के हुश्न में फैल गई थी और उनमें शोखी और मुस्कुराट की जलक नजर आती थी अचानक महराजा साहाब भी अपने कुछ दोस्तों के साथ मोटर पर सवारा पहुंचे मैं उन्हें देखते ही अगवानी के लिए दोड़ा और आदाब बज़ा लाया बेचारी फूल मती महराजा साहाब को पहचानती थी लेकिन उसे एक घने कुंज के अलावा और कोई छिपने की जगह न मिल सकी महराजा साहाब चले तो होच की तरफ लेकिन मेरा दुर भाग उन्हें क्यारी पर ले चला जिदर फूल मती छीपी हुई थरथर काप रही थी महराजा साहाब ने उसकी तरफ आश्यारे से देखा और बोले यह कौन और थे सब लोग मेरी और प्रश्न भरी आँखों से देखने लगे और मुझे भी उस वक्त यही ठीक मालूम हुआ कि इसका जवाब मैं ही दे दू वरना फूल मती ना जाने के आफ़र ढादे लापर वाही के अंदास से बोला इसी बाग के माली की लड़की है यहाँ फूल तोड़ने आई होगी फूल मती लज्जा और भाय के मारे जमीन में धसी जाती थी महराजा साहब ने उसे सरसे पाउं तक गौर से देखा और तब संदेह सील भाव से मेरी तरब देखकर बोले यहाँ माली के लड़की है मैं इसका क्या जवाब देता इसी बीच कमबक्त दूर्जन माली भी अपनी फटी हुई पाक संभलता हाथ में कुदाल लिये हुए दोड़ता हुआ आया और सर को खुटनों से मिला कर महराज को प्रणाम किया महराज ने जरा तेज लहजे में पूछा यह तेरी लड़की है माली के होश उड़ गए कापता हुआ बोला हुजूर महराज तेरी तनख्वा क्या है दूर्जन हुजूर पांच रुपे महराज यह लड़की कुवारी है यह ब्याही दूर्जन हुजूर अभी कुवारी है महराज ने गुस्से में कहा या तो तू चोरी करता है या डांका मारता है वरना यह कभी नहीं हो सकता कि तेरी लड़की अमिरजादी बनकर रह सके मुझे इसी वक्त इसका जवाब देना होगा वरना मैं तुझे पुलिस के सुपूर्द कर दूँगा ऐसे चाल चलन के आदमी को मैं अपने यहां नहीं रख सकता माली की तो घिग्गी बन गई और मेरी यहा हालत थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं दुनिया अंधिरी मालूम होती थी मैं समझ गया कि आज मेरी सामात सर पर सवार है वह मुझे जड से उखाड कर दम लेगी महराजा साहब ने माली को जोड से डाट कर पूछा तु खामोश क्यों है बोलता क्यों नहीं दुरजन फूट फूट कर रोने लगा जब जरा आवा सुधरी तो बोला हुजूर बाब दादे से सरकार का नमक खाता हूँ आप मेरे बुढ़ापे पर दया कीजिए यह साब मेरे फूटे नसीबों का फेर है धर्मावतार इस छोकरी ने मेरी नाक कटा दी कुल का नाम मिटा दिया आप मैं कहीं मुह दिखाने रायक नहीं हूँ इसको सब तरह से समझा बुझा कर हार गए हुजूर लेकिन मेरी बास सुनती ही नहीं तो मैं क्या करूँ हुजूर माई बाप हैं आप से क्या परदा करूँ उसे अब अमीरों के साथ रहना अच्छा लगता है और आज कल के रईसों और अमीरों को क्या कहूँ दीन बंदू तो सब जानते हैं महराजा साहब ने जरादेर गौर करके पूछा क्या उसका किसी सरकारी नौकर से संबंद है दूरजन ने सर जुका कर कहा हुजूर महराज साहब वह कौन आदमी है तुम्हें उसे बतला न होगा दूरजन महराज जब पूछेंगे बता दूँगा साच को आज क्या मैंने तो समझा था इसी वक्त सारा परदा फास हुआ जाता है लेकिन महराज साहब ने अपने दरवार के किसी मुलाजिम की इज़त को इस तरह मिट्टी में मिलाना ठीक नहीं समझा वे वहाँ से टहलते हुए मोटर पर बैटकर महल की तरफ चले इस मनहूस वाक्ये के एक हपते बाद एक रोज बे दरवार से लोटा तो मुझे अपने घर में से एक बुड़ी औरत बाहर निकलती हुई दिखाई दी उसे देखकर मैं ठीटका उसके चहरे पर बनावटी भूलापन था जो कुट्नियों के चहरे की खास बात है मैंने उसे डाट कर पूछा तु कौन है? यहां क्यों आई है? बुड़िया ने दोनों हाथ उठा कर मेरी बलाएं ली और बोली बेटा नाराज ना हो, करीब भिकारी हूँ मालकिन का सुहाग भरपूर रहे उसे जैसा सुनती थी, वैसा ही पाया यहां कहकर उसने जल्दी से कदम उठाए और बाहर चली गई मेरे गुस्से का पारा चढ़ा मैंने घर जाकर पूछा, यहां औरत कौन थी? मेरी बीवी ने सर जुकाए, धीरे से जवाब दिया क्या जानू, कोई भिकारीन थी? मैंने कहा भिकारीनों की सूरत ऐसी नहीं हुआ करती यहां तो मुझे कुटनी सी नजर आती है साफ साफ बताओ, उसके यहां आने का क्या मतलब था? लेकिन बजाए की इन संदेह बरी बातों को सुनकर मेरी बीवी गर्व से सीर उठाए और मेरी तरप उपेक्षा भरी आँखों से देखकर अपनी साफ दिली का सबूत दे उसने सर जुकाए हुए जवाब दिया मैं उसके पेट में थोड़े ही बेठी थी भीग मांगने आई थी भीग दे दी किसी के दिल का हाल कोई क्या जाने उसके लहजे और अंदाज से पता चलता था कि वहाँ जितना जबान से कहती है उससे ज्यादा उसके दिल में है जूटा आरोप लगाने की कला में वहाँ भी बिल्कुल कच्ची थी वरना तिरिया चरित्र की था कैसे मिलती है मैं देख रहा था उसके हाथ पाँ धर्थरा रहे है मैंने जपट कर उसका हाथ पकड़ा और उसके सिर को उपर उठा कर बड़े गंभीर क्रोश से बोला इन दूद तुम जानती हो कि मुझे तुम्हारा कितना एद्बार है लेकिन अगर तुमने इसी वक्त सारी घटना सच-सच ना बता दी तो मैं नहीं कह सकता कि इसका नतीजा क्या होगा तुम्हारा धंग बतलाता है कि कुछ न कुछ दाल में काला जरूर है या खूब समझ रखो कि मैं अपनी इजद को तुम्हारी और अपनी जानों से ज़्यादा अजीज समझता हूँ मेरे लिए यह डूब मरने की जगा है कि मैं अपनी बीवी से इस तरह की बाते करूँ उसकी ओर से मेरे दिल में संधेहे पैदा हो मुझे अब ज़्यादा सबरी की गुंजाइस नहीं है बोलो क्या बात है इंदू मती मेरे पेरों पर गिर पड़ी और रोकर बोली मेरा कसूर माफ कर दो मैंने गरज कर कहा वह कौन सा कसूर है इंदू मती ने संभल कर जवाब दिया तुम अपने दिल में इस वक्त जो खयाल कर रहे हो उसे एक पल के लिए भी वहाँ ना रहने दो वरना समझ लो कि आज इस जिन्दिगी का खात्मा है मुझे नहीं मालूम था कि तुम मेरे उपर जो जुल्म किये हो उन्हें मैंने किस तरह जहला है और अब भी सब कुछ जहलने के लिए तयार हूँ मेरा सर तुम्हारे पैरों पर है जिस तरह रखोगे रहूंगी लेकिन आज मुझे मालूम हुआ कि तुम खुद हो वैसे ही दूसरों को समझते हो मुझे से भूल अवश्य हुई है लेकिन उस भूल की यह सजा नहीं कि तुम मुझे पर ऐसे संदेह करो मैंने उस औरत की बातों में आकर अपने सारे घर का चिठ्था बयान कर दिया मैं समझती थी कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन कुछ तो उस औरत की हम दर्दी और कुछ मेरे अंदर सुलकती हुई आग में मुझे यह सब भूल कर करवाई और इसके लिए तुम जो सजा दो वह मेरे सारांखों पर है मेरा गुस्सा जरा धीमा हुआ बोला तुमने उससे क्या कहा इंदु मती ने कह दिया घर का जो कुछ हाल है तुम्हारी बेवफाई तुम्हारी लापरवाई तुम्हारा घर की जरूर्तों की फीक्र न रखना उनकी बेवकुफी का क्या कहूँ मैंने उसे यहां तक कह दिया कि इधर तीन महीने से उन्होंने घर के लिए कुछ खर्च भी नहीं दिया और इसकी चोट मेरे गेहनों पर बड़ी तुम्हें शायद मालूम नहीं कि इन तीन महिनों में मेरे साड़े चार सु रुपे की जेवर बिग गए ना मालूम क्यों मैं उसे यहा सब कुछ कह गई जब इनसान का दिल जलता है तो जबान तक उसकी आज आ ही जाती है मगर मुझसे जो कुछ खता हुई उससे कई गुना सकत सजा तुमने मुझे दी है मेरे बयान लेने का भी सबर ना हुआ खेर तुम्हारे दिल की कैफियत मुझे मालूम हो गए तुम्हारा दिल मेरी तरफ से साफ नहीं है तुम्हें मुझे पर विश्वास नहीं रहा वरना एक भिखारे नौरत के घर से निकलने पर तुम्हें ऐसे सुभे क्यों होते मैं सर पर हाथ रखकर बैठ गया मालूम हो गया कि तबाही के सामान पूरे हुए जाते हैं दूसरे दिन में जो ही दफ्तर में पहुँचा चौपदार ने आकर कहा महरास सहाब ने आपको याद किया है मैं तो अपनी किस्मत का फैसला पहले से ही किये बैठा था मैं खूप समझ गया था कि वह बुढ़िया खूपिया पुलिस की कोई मुखविर है जो मेरे घरेलू मामलों की जाज के लिए तैनात हुई होगी कल उसकी रिपोर्ट आई होगी और आज मेरी तलवी है खौप से सहमा हुआ लेकिन दिल को किसी तरह समालते हुए कि जो कुछ सर पर पड़ेगी देखा जाएगा अभी से क्यों जान दूँ मैं महराज की खिद्मत में पहुँचा वह इस वक्त अपने पूजा के कमरे में अकेले बैठे हुए थे कागजों का एक धेर इधर उधर फैला हुआ था और वह खुद किसी खयाल में डूबे हुए थे मुझे देखते ही वह मेरी तरफ मुखातिब हुए उनके चेहरे पर नाराजगी के लक्षन दिखाई दिये बोले हुँ और स्याम सी मुझे बहुत अफसोस है कि तुम्हारी बावत मुझे जो बाते मालूम हुई वह मुझे इस बात के लिए मजबूर करती है कि तुम्हारे साथ सक्ति का बरताव किया जाए तुम मेरे पुराने वसी का दार हुए और तुम्हें या गौरव कई पीडियों से प्राप्त है तुम्हारे बुजूर्गों ने हमारे खांदान की जान लगाकर सेवाएं की है और उनही के सिले में यह वसी का दिया गया था लेकिन तुम्हें अपनी हरकतों से अपने कोई स्क्रापा के योग्ये नहीं रखा तुम्हें इसी लिए वसी का मिलता था कि तुम अपने खांदान की परवरिश करो अपने लड़कों को इस योग्य बनाओ कि वह राजी की कुछ खिद्मत कर सके उन्हें सारी रिक और नेतिक शिक्षा दो ताकि तुम्हारी जात से रियासत की भलाई हो ना कि इसलिए कि तुम उस रुपे को बेहुदा, एश पस्ती और हरामकारी में खर्च करो मुझे इस बात से बहुत तकलीफ होती है कि तुमने आप अपने बाल बच्चों की परवरिश की जिम्मेदारी से भी अपने को मुक्त समझ लिया है अगर तुम्हारा यही ढंग रहा तो यकीनन वसीकादारों का एक पुराना खांदान मिट जाएगा इसलिए आज से हमने तुम्हारा नाम वसीकादारों की फैरिस्त से खारिज कर दिये और तुम्हारी जगा तुम्हारी बीवी का नाम दर्ज किया गया वो अपने लड़कों को पालने पोसने की जिम्मेदार है तुम्हारा नाम रियासत के मालियों की फैरिस्त में लिया जाएगा तुम्हे अपने को इसी के योग के सिद्ध किया है और मुझे उमीद है कि यह तबादला तुम्हें नागवार ना होगा बस जाओ और मुम्किन हो तो अपने किये पर पस्ताओ मुझे कुछ कहने का साहस ना हुआ मैंने बहुत धैरी पूरवक अपने किसमत कहिया फैसला सुना और घर की तरफ चला लेकिन दो ही चार कदम चला था कि अचानक खयाल आया किसके घर जा रहे हो तुम्हारा घर अब कहा है मैं उल्टे कदम लोटा जिस घर का में राजा था वहां दूसरों का आश्रित बन कर मुझे नहीं रहा जाएगा और रहा भी जाए तो मुझे रहना चाहिए मेरा आचरन निश्य ही अनुचित था लेकिन मेरी नैतिक संबेदना अभी इतनी थोती न हुई थी मैंने पका इरादा कर लिया कि इसी वाक्त इस सहर से भाग जाना मुनासिब है वरना बात फैलते ही हम दर्दों और बुरा चेतने वालों का एक जमघट हाल चाल पूछने के लिए आजाएगा दूसरों की सूखी हम दर्दियां सुननी पड़ेंगी जिनके परदे में खुशी जलकती होगी एक बार सिर्फ एक बार मुझे फूल मती का ख्याल आये उसके कारण यह साब दुर्गत हो रही है उससे तो मिल ही लूँ मगर दिलने रोका में रुपिया पैसा ज्यादा कीमती चीज है मुम्किन है इस वक्त मुझे पर तरस खाकर यह छणिक आवेश में आकर फूल मती मेरे साथ चलने पर अमादा हो जाए लेकिन उसे लेकर कहां जाऊंगा पाउं में बेडियां डाल कर चलना तो और भी मुश्किल है इस तरह सोच विचार कर मैंने बंबई की राह ली और अब दो साल से एक मिल में नौकर हूँ तनख्वा सिर्फ इतनी है कि जियों तो जिन्दिगी का सिलसिला चलता रहे लेकिन इश्वर को धन्यवाद देता हूँ और इसी को यथेश्ट प्रबंद कौसल से घर की आलत खूब संभाल ली है मैंने अपने मकान को रात के समय लालसा भरी आँखों से देखा दरवाजे पर दो लाल्टे ने जल रही थी और बच्चे इधर उधर खेल रही थी हर जगा सफाई और सुत्रापन दिखाई देता था मैं वहां क्यों जाऊंगा और यह कालिक लगा मुझ किसको दिखाऊंगा अब तो मुझे इसी गिरी पड़ी हालत में जिन्दिगी के दिन काटने है चाहे रो कर काटूं या हस कर मैं अपनी हरकतों पर अब शर्मिन्दा हूँ अफसोस मैंने उन नेमतों की कद्र न की उन्हें लाद से ठोकर मारी यह उसी की सजा है कि आज मुझे यह दिन देखना पड़ रहा है मैं वह परवाना हूँ जिसकी खाग भी हवा के जोंकों से नहीं बची तो यह थी मुझे प्रेम चंद्र के द्वारा लिख्यूए कहानी अपनी करने आशा करती हूँ आप सभी को पसंद आएगी